आप तो नहीं करेंगे।
क्यों झूठ क्यों बोला, झूठ क्यों बोला था ये बताइए।
अरे भाई उसका फैसला कोर्ट करेगा, आप नहीं करेंगे।
अब मैंने आपको 2.5 मिनट बोलने दिया, मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए।
उसका फैसला कोर्ट करेगा rapist का।
झूठ क्यों बोला? इसको फिजियोथेरेपिस्ट क्यों बोला?
वो
रेपिस्ट को फिजियोथेरेपिस्ट क्यों बोला?
आपका एजेंडा है, वही एजेंडा है आपका, मुझे मालूम है।
अरे अरविंद केजरीवाल ने बोला, मनीष सिसोदिया ने बोला। बाइट सुना दूं मैं आपको?
आपका एजेंडा है, आपका एजेंडा है, आप चलाइए चलाइए,
आपने रेपिस्ट को फिजियोथेरेपिस्ट क्यों बोला? कट्टर झूठ क्यों बोला?
आप ही जज बन जाइए, आप ही फांसी पे लटका दीजिए, आप ही जाइए।
रेपिस्ट के साथ क्या डील हुई जो शहजाद पूनावाला कह रहे हैं? रेपिस्ट को बचाया, फिजियोथेरेपिस्ट बताया, रेपिस्ट को फिजियोथेरेपिस्ट क्यों बताया?
अब आप क्या रेपिस्ट बात करेंगे ये? इनसे पूछिए अंकिता भंडारी का क्या किया इन्होंने। इनके पार्टी के अंदर सबसे ज्यादा एमपी एमएलए रेपिस्ट और मर्डरर हैं। ये क्या बोलेंगे यहाँ पे? Does he count it?
अच्छा, एक शब्द तो बोल दीजिए कि रेपिस्ट से मसाज गलत है।
की पार्टी भरी पड़ी है रेपिस्ट और murderer के हाथ में, और बातें कर रहे हैं यहाँ बैठ के मोरालिटी के लेक्चर दे रहे हैं।
एक शब्द Ravi Srivastava, ऐसी क्या मजबूरी? आप तो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। रेपिस्ट से मसाज गलत, रेपिस्ट से मसाज गलत, ये तो बोल दीजिए रवि भाई। ऐसी क्या मजबूरी कि बेटी के हक में बोलिए, जिस बच्ची का रेप इस आरोपी ने किया उसके खिलाफ एक शब्द तो बोलिए।
अरे वीडियो क्या मैंने बनाया है क्या?
अरे तो फिर बोलिए ना, फिर क्यों नहीं बोलते हैं?
वीडियो मैंने बनाया क्या? ईडी जवाब
क्या फेविकॉल खाली है क्या?
कोर्ट के अंदर। अरे भैया ईडी कंटेम्प्ट में है ऑलरेडी, ईडी में है।
आपके मुंह से क्यों नहीं शब्द निकलता है? बच्ची के रेप का, नाबालिग बच्ची के रेप का आरोपी है, पॉक्सो लगा हुआ है इस पर।
आप जितना चाहे एजेंडा चलाइए, मैं आपके एजेंडा का जवाब नहीं दूंगा।
आप ये तो बोल दीजिए रवि जी कि रेप के आरोप, रेपिस्ट से मसाज गलत।
मैं सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा।
चलिए बोल दीजिए रेपिस्ट से मसाज सही, रेपिस्ट से मसाज सही है, रेपिस्ट से मसाज गलत है।
इसका ईडी कोर्ट के अंदर जवाब देगी, इसका ईडी कोर्ट में जवाब देगी।
कुछ तो बोलिए, क्या हो गया आपको भाई?
अरे आप अपने शब्द मेरे मुंह में क्यों डाल रहे हैं?
भाई हम सबके घर में बच्चियां हैं, बेटियां हैं, हमारे घर में महिलाएं हैं, हम क्या कर रहे हैं भाई? ऐसी कौन सी, ये दिल्ली के लोग भी देख रहे हैं, गुजरात के लोग भी देख रहे हैं।
आप अपने शब्द आप मेरे मुंह में अपने शब्द मत डालिए।
मत डालिए भाई, मैं तो कह ही नहीं रहा हूं।
आप
आप बोल दीजिए अमन बढ़िया मसाज चल रही है, आप बोलिए मुझे मौका मिलेगा मैं भी रेप के आरोपी से मसाज कराऊंगा, मैं थोड़ी ना आपके मुंह में शब्द डाल रहा हूं।
चला रहे हैं, आप एक के लिए एजेंडा चला रहे हैं, बस सीधी बात है।
हां, मैं रेपिस्ट के खिलाफ एजेंडा चला रहा हूं, क्या प्रॉब्लम है?
आप भाजपा के लिए एजेंडा चला रहे हैं, बस सीधी बात यह है।
शहजाद पूनावाला, फिर मैं शुभ्रांश आपके पास आ रहा हूं। शहजाद जवाब दे दीजिए, एजेंडा चला रहे हैं, बदनाम कर रहे हैं भाई, सीधी सी बात है, एजेंडा और बदनाम Ravi Srivastava कह रहे हैं।
आप एजेंडा चला रहे हैं, मैं क्या बदनाम कर रहा हूं? पूरा देश जानता है,
हाँ देख रहा है सर देश। एक मिनट, आप शहजाद पूनावाला
पूरा देश जानता
देखिए, मैं
बोलेंगे, फिर शुभ्रांश
है कि आप एजेंडा चला रहे हैं,
जवाब दे सकता हूं।
मैं आपके पास आऊंगा। शहजाद, एजेंडा और बदनाम कर रहे हैं, एजेंडा चला रहे हैं।
हाँ, रेपिस्ट का मसाज अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के लिए है इलाज। देखिए, एक शराब के घोटाले में अक्यूज नंबर 1, हवाले के घोटाले के अक्यूज नंबर 1 को रेप के मामले में अक्यूज नंबर 1 को बचा रहा है और मसाजिस्ट बता रहा है, थेरेपिस्ट बता रहा है। यही तो मैं डील की बात कर रहा हूं। मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल हो या कोई समर्थक हो, कोई भी रेपिस्ट को रेपिस्ट नहीं बोल रहा, थेरेपिस्ट बोल रहा है। और यहां पे थेरेपी एसोसिएशन के लोग बैठे उनका अपमान करते हुए बोल रहा है। यही डील है। मेरी डील की जो बातें हैं वो प्रूव हो चुकी है, और अगर डील नहीं है तो मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल आपका शो देखते हैं, मुझे बताया गया है।
अपमान कर रहे हैं, एक बीमार का अपमान कर रहे हैं आप।
मैं उनको चुनौती देता हूं कि aman chopra के शो पर आकर कहे कि हमसे गलती हो गई, हमने इसको फिजियोथेरेपिस्ट कहा।
और भगवान करे आपको कोई बीमारी हो,
अरे रेपिस्ट तो बोल दीजिए Ravi Srivastava, क्या
भगवान
चीखने का काम मत
ना करे
प्रॉब्लम है आपको?
कीजिए।
आपको कोई बीमारी हो, आप बीमार का मजाक बनाइए,
रेप का आरोपी है वो तो बोल दीजिए। अमन जी आप सही कह रहे हैं, रेप का आरोपी है ये। रेपिस्ट को रेपिस्ट बोलने में क्या प्रॉब्लम है आपको?
आप बीमार का मजाक मत बनाइए।
छोड़िए ना कांग्रेस, छोड़िए बीजेपी, छोड़िए आप, छोड़ दीजिए सबको नेताओं को। सर रवि भाई, हम सबके घर में बच्चियां, बेटियां, महिलाएं हैं, वो भी लोग डिबेट देख रहे होंगे। रेप के आरोपी को रेप का आरोपी तो बोलिए ना, बोलिए रेपिस्ट रिंकू, बोलिए ना वो रेपिस्ट है, फिजियोथेरेपिस्ट नहीं है। अमन जी हमसे गलती हुई, मानिए गलती।
अरे भाई गलत बोल रहे हैं आप गलत बोल रहे हैं, आप गलत वीडियो पे जवाब मांग रहे हैं। ये वीडियो फेक है, डॉक्टर्ड है, एडिटेड है।
वो एक मिनट, वो वीडियो दिखाइए, ये वीडियो फेक है।
Why should I say?
एक मिनट भाई, ये नया एंगल है, बताइए अगर आपके पास है कुछ सबूत, वीडियो फेक है।
अरे बिल्कुल फेक है। देगा ईडी जवाब देगी कोर्ट में।
सर ईडी ने कोर्ट में पता है आपके वकील ने क्या पूछा सत्येंद्र जैन के लीक कैसे हो गया? अगर डॉक्टर होता तो क्यों कहते लीक कैसे हो गया?
तो क्या
आज कोर्ट के अंदर सत्येंद्र जैन के वकील ने ईडी पर आरोप लगाया है कि भाई ये लीक कैसे हो गया, आपको पता ही नहीं है लीक कैसे हो गया, ये आरोप लगाया है।
तिहाड़ में क्या फिल्म शूटिंग होती है क्या? तिहाड़ में फिल्म शूटिंग होती है क्या?
अगर डॉक्टर है तो लीक कहां से, लीक कैसे हो गया है?
तिहाड़ में क्या फिल्म शूटिंग होती है क्या? नहीं, तिहाड़ में फिल्म शूटिंग होती है क्या? आप एक्टिंग करते हैं क्या वहां जाके?
तो ये डॉक्टर है।
तिहाड़ क्या फिल्म स्टूडियो है क्या?
अच्छा ये डॉक्टर है, सत्येंद्र जैन है इसमें या वो भी नहीं है?
फर्जी है पूरा।
सत्येंद्र जैन है रवि जी, सत्येंद्र जैन है उस वीडियो में या वो भी डॉक्टर है?
मैं कह रहा हूं, जब मैं कह रहा हूं वीडियो फर्जी है तो सारा कुछ फर्जी है।
अच्छा वो सत्येंद्र जैन नहीं है, जो ये बैठा है ये रेपिस्ट नहीं है?
यार कमाल है, आपको एक सवाल का जवाब एक बार में समझ में नहीं आता क्या?
ये तो ओरिजिनल आम आदमी पार्टी भी नहीं कह रही सर। आम आदमी पार्टी सत्येंद्र जैन के वकील ने कहा है कि लीक कैसे हो गया सर।
फर्जी है
आपको पता है रवि भाई, गलत एंगल ले लिया आपने।
यार। आप
सत्येंद्र जैन के वकील ने कोर्ट में कहा कि लीक कैसे हो गया, यानी कि समझ में आ गया, पोल खुल गई। आप डॉक्टर है तो सर लीक की बात कहां से आई?
तिहाड़ में क्या फिल्म शूटिंग होती है क्या?
रवि भाई डॉक्टर है तो लीक की बात कैसे आई रवि जी?
अमन
हाँ जी, हाँ जी, एक मिनट,
कोर्ट में जो बात हो उस पर आप चर्चा नहीं करेंगे, कोर्ट फैसला देगा, ऑर्डर दिखाएगा, तब बात करिए उसके ऊपर। आप ऑब्जर्वेशन के ऊपर, जज ने ये बोला, वकील ने ये बोला, और विटनेस ने ये बोला, गवाह ने ये बोला, क्या
ठीक है सर, चलिए हैरानगी। अब मैं शहजाद 30 सेकंड भी शुभ्रांश आ रहा हूं जल्दी से। शहजाद, डॉक्टर्ड वीडियो नया आरोप, डॉक्टर्ड वीडियो है भाई, ये लोग ये भी काम करने लगे हैं, आप लोग
ये करते हैं सारे ही।
करते हैं। अच्छा बता रहे आप चुप रहिएगा, जवाब लीजिएगा।
अमन जी, अमन जी,
सबको ऑडियो बंद, शहजाद बोलेंगे फिर शुभ्रांश बोलेंगे। बोलिए आप शहजाद।
हाँ हाँ अमन जी, अगर ये वीडियो डॉक्टर्ड है तो मनीष सिसोदिया ने आके ये क्यों कहा कि बीमारी का मजाक उड़ा रहे हैं? वो तो कहते कि हम मानहानि का दावा कर रही है, तो हमारे सत्येंद्र जी है ही नहीं। तो ये तो मनीष सिसोदिया ने भी नहीं कहा, परंतु पूरे डिबेट में कोई भी आम आदमी पार्टी समर्थक को कहा गया है, फोन करके कहा गया है कि रेपिस्ट रिंकू को रेपिस्ट नहीं बोलना है, ये मेरी चुनौती है आपसे। अगर कोई ऑफिशियल प्रवक्ता भी होता उनको ब्रीफ दी गई है, he is not rapist Rinku, he is physiotherapist Rinku. और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये डील हो चुकी है। और अमन जी, मैं आपको और एक महत्वपूर्ण विषय बताना चाहता हूं।
देखिए ये क्यों किया गया है, ये केवल satyendra jain को फिजियोथेरेपिस्ट से थेरेपी मिल रही थी वो नहीं दिखाना है। ये रेपिस्ट रिंकू के साथ जो डील की गई थी उसको कहा गया है कि आप मालिश सेवा देते रहिए satyendra jain को, हम आपकी सजा अगर हो भी गई जेल में तो हम आपको अच्छी सुविधाएं देंगे। इसीलिए वो आज उसको व्हाइट वॉश करके, उसका पीआर करके, उसकी एडवर्टाइजिंग करके रेपिस्ट रिंकू बना थेरेपिस्ट रिंकू, ये पूरी आम आदमी पार्टी की एक स्ट्रेटेजी है।
देखो अब
ये मैं बहुत गंभीरता से कह रहा हूं।
ये अलग आरोप है, मतलब तुम मुझे मसाज दो मैं तुम्हें नया जीवन दूंगा, मैं तुम्हें आरोप मुक्त बनाऊंगा, तुम मुझे मसाज दो मैं तुम्हें आरोप मुक्त बनाऊंगा। अच्छा, ये वाली डील हुई है। सुभ्रांश बता देंगे मेरे ख्याल से।
नहीं, निर्भया के रेपिस्ट को भी इन्होंने किया था, निर्भया के रेपिस्ट को भी इन्होंने हेल्प की थी।
सुभ्रांश आप बता दीजिए। सुभ्रांश जी, इस बार मेरा जो हैशटैग है, जो मैंने हैशटैग दिया है, हद कर दिया आपने, मतलब ये थोड़ा ज्यादा हो गया सुभ्रांश जी शायद। ये कोई नहीं पॉलिटिक, मतलब मैं कहता हूं कांग्रेस बीजेपी छोड़िए पॉलिटिक्स, रेपिस्ट से मसाज और उसको बता दिया फिजियोथेरेपिस्ट। सुभ्रांश भाई ये थोड़ा ज्यादा हो गया शायद इस बार।
अमन जी, मैं अपनी बात को 3 पॉइंट से रखना चाहता हूं।
जी।
सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आज जो डॉक्टरों की या फिजियोथेरेपिस्ट की फ्रेटर्निटी को जो लेकर अरविंद केजरीवाल जी ने बयान दिया है, ये एक नया हिंदुस्तान चल रहा है। आरएसएस का बड़ा बेटा Bharatiya Janata Party, entire political science MA की डिग्री होल्डर अगर बादलों के बीच से रडार उड़ा सकता है तो छोटा बेटा अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया बलात्कारी को फिजियोथेरेपिस्ट बोल दिया तो कौन सा बड़ा भैया पहाड़ टूट गया? वो बोल सकते हैं, क्योंकि अब तो डाउट होने लगा कि लोग एक्चुअली पढ़ाई वढ़ाई करते भी हैं कि नहीं करते हैं। तो भविष्य में माँ बाप बच्चों को आईआईटी और डॉक्टरी पढ़ाते वक्त घबराएंगे कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई नेता आकर बलात्कारी को ही फिजियोथेरेपिस्ट बताने लगे। एक बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात एक और है अमन जी, मुझे बड़ा दुख हो रहा है, शहजाद की बात को मैं आगे बढ़ा रहा हूं कि बच्ची के मां बाप पर क्या बीत रही होगी। बिल्कुल, अगर आज उस पॉस्को वाले रेपिस्ट की बच्ची के मां बाप अगर इसको देख रहे होंगे कहीं से, तो सच में उनके आत्मा के साथ साथ उनका शरीर मर रहा होगा। लेकिन पता नहीं आरएसएस के दोनों बच्चे भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी को मसाज से इतना प्यार क्या है। जेल में मसाज करा रहे हैं satyendar jain, इनको बर्खास्त नहीं किया जा रहा एक बलात्कारी के द्वारा। और स्वामी चिन्मयानंद भारतीय जनता पार्टी के पूर्व केंद्रीय गृह मंत्री अपने कॉलेज में मसाज कराने लगते हैं। मतलब इन दोनों पार्टियों का बेसिक डीएनए एक ही है क्या? बलात्कारियों के साथ मसाज कराना या अपना काम करने के बदले में मसाज कराना। देश की जनता कब जागेगी? और तीसरा, बिल्कुल सही आप कह रहे हैं, उस बच्ची के मां बाप और वो पूरा नारी समाज आज दर्द में होगा। मैं एग्री करता हूं शहजाद की बात से कि आखिर अंकिता भंडारी के मां बाप को न्याय कब मिलेगा?
वो भारी भरकम व्यक्ति कौन था जो अंकिता भंडारी से मसाज लेना चाहता था? उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी कब जवाब देगी? उसके मां बाप तो आज सीबीआई जांच के लिए बैठ गए हैं, उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी कब जवाब देगी? ये नई परिपाटी हो रही है क्या कि दोनों के पार्टी में बलात्कारी है? ये नई परिपाटी हो रही है कि क्या भाजपा क्या है, आप दोनों टिकट बेचने में लगे हुए हैं? ये नई परिपाटी हो रही है क्या कि मेरा भी मंत्री जेल में, तेरा भी मंत्री जेल में? प्रभु, दिल्ली को बख्शिए, देश को बख्शिए। लोग पढ़ लिख कर साइंटिस्ट बनते हैं, इंटायर पॉलिटिकल साइंस से कोई साइंटिस्ट नहीं बनता, और पढ़ लिख कर फिजियोथेरेपिस्ट बनते हैं।
ठीक,
बलात्कारियों को, मर्डररों को संबोधित करके फिजियोथेरेपिस्ट मत करिए।
मैं शहजाद आ रहा हूं आपके पास, वेदभूषण जी के पास मुझे जाना है, ब्रेक की मजबूरी है, उसके बाद शहजाद और वेदभूषण जी आपसे शुरू करूंगा। ब्रेक की मजबूरी है, थोड़ा सा ब्रेक ले रहा हूं, जो आरोप लगाए वो शहजाद जवाब देंगे ब्रेक के बाद, थोड़ा सा ब्रेक ले रहा हूं।